दोस्तों साउट इंडर्स्री से एक ऐसी खबर निकल के आई है जिसे सुनने के बाद आप भी कहोगे कि भाई अगर ये कॉम्बिनेशन हो जाता है तो यह यह फिल्म बॉक्स अपिस पर आते ही धमाल बचा देगी तो दोस्तों क्या है यह रिपोर्ट चलिए मैं आपको बताता हूँ हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ नरेंद्र और मैं आपके लिए लिख रहा हूँ और एक खास रिपोर्ट जो की जुड़े भिया बॉलिवुड के सदी के रियल मेगा स्टार याने की दवंग खान सल्मान खान से और उसके साथ साथ ट्रिंडिस्टी के सूपर स्टार याने की रामचरन से तो दोस्तों आपको दुपती हैं कि इन दिनों सल्मान खान अपनी आने वाली मच अवेटेट फिल्म यानि कि राधी और Most Wanted भाई को लेकर काफी चर्चाओं में हैं तो वही पर रामचरन या अपनी आने वाली Much-Awaited फिल्म यानि कि ट्रिपल आर को लेकर काफी चर्चाओं में और भाई ये दोनों फिल्में इस साल की Much-Awaited फिल्म हैं फैंस के लिए तो दोस्तो इन फिल्मों का इंतजार तो फैंस काफी बेताबी से कर रहे हैं लेकिन इसी बीच में रामचरन की आने वाली अगली फिल्म यानि कि RC-15 को लेकर एक ऐसी जानकारी सामने आई है जिसे सुनने के बाद हम ये कह सकते हैं कि भाई अगर ऐसा हो गिया तो भाई बॉक्स ओफिस पर आग लगने वाली है आग यानि कि RC-15 को लेकर ये बात तो हम लोगो ने आपको पताई है कि भी इस फिल्म को डिरेक्ट करने वाले हैं साउथ के जाने माने डिरेक्टर यानि कि शंकर और इस फिल्म में रामचरन के साथ नज़राएंगी कियारा आडवानी और भाई अब इस फिल्म को लेकर ये जानकारी भी सामने आ रही है कि भी इस फिल्म में सल्मान खान की भी इंट्री हो सकती है यानि कि इस फिल्म को लेकर ये जानकारी सामने आ रही है कि इस फिल्म में सलमान खान एक सूपर कॉप का किरदार नभाज सकते हैं यानि कि इस जबरदस्ट कैमियो के लिए सलमान खान को अप्रोच करने वाले हैं संकर और रामचरन यानि कि वो जो किरदार इस फिल्म के लिए लिखा गया है उसको लेकर शंकर को ऐसा लगता है कि ये किरदार सलमान खान से अच्छा कोई और निभा नहीं सकता है और इसी बात को लेकर सलमान खान से बहुत जल्दी रामचरन और शंकर मीटिंग करने वाले हैं तो दोस्तों अब देखने वाली बात ये है कि सल्मान खान के रिस्ते रामचरन के परिवार से तो बहुत अच्छे हैं यानि कि सल्मान खान उनके पिता के भी अच्छे दोस हैं और रामचरन उनके खुद बहुत बड़े प्रसंसक हैं और अगर खुद रामचरन सल्मान खान स इस फिल्म के लिए अप्रोच करेंगे कि वो इस किरदार को निभाएं तो क्या सलमान खान ये ओफर एक्सेप्ट करेंगे यानि कि विया रिपोर्ट तो यहां तक आ रही है कि विया अगर ये ओफर उनके पास जाता है तो हो सकता है कि सलमान खान इस कैमियो के लिए मना कर दे लेकिन भीया हाल फिलाल में जिस तरीके से राम चरन ने सल्मान खान के फिल्म मैंने के दबंग के लिए अपनी आवाज दीती साउथ इंडर्शी में तो भीया ऐसा नहीं लगता है कि अगर राम चरन सल्मान खान से ये बात कहेंगे कि वो उनके फिल्म में एक जबरदस्त किरदार निभाएं तो हो सकता है कि सल्मान खान उनको मना नहीं करेंगे तो दोस्तों आप अपने कमेड़ी के मादम से बताएगा कि अगर ये दोनों खलाकार एक साथ एक फिल्म में नज़र आएगे तो भीया कैसा होगा धमाका बॉक्स अफिस पर अपने कमेड़ी के मादम से हमें ज़रू बरताएगा तो बॉली उट से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल वर्मूज जिक्षेन को लाइक स्ब्क्राइब करना ना भूलेगा और हमाने अपडेट्स को जाने के लिए बलागन को ज़रू बाईगा